रन्बीर कपूर के साथ फिल्म रॉक्स्टार से बोलिवुड में कदम रखने वाली नर्गिस फाकरी के बारे में पिछले दिनों काफी चौकाने वाली खबर सामने आई कहा जाने लगा कि वो हमेशा के लिए बोलिवुड और भारत छोड़ कर चली गई इस तरह की अठकलों की शुरुआत तब हुई जब वो हाउसूल 3 का प्रमोशन बीच में ही छोड़ अपने घर अमेरिका चली गई बाद में खबर सामने आई कि उदे चोपरा द्वारा दिल तोड़े जाने के बाद नर्गिस सदमे में आ गई और इसके बाद उन्होंने सब कुछ छोड़ छाड़ कर दूर चले जाने का फैसला कर लिया हाला कि नर्गिस के मुताबिक ये सब सिर्फ अटकले थी इन में कोई सच्चाइन नहीं है नर्गिस ने खुला सक्या है कि वो एक जान लेवा बीमारी से लड़ रही थी वो आर्सेनिक और लीड पोईजनिंग से पीडित हो गई थी डाक्टर उने मेरा टेस्ट किया तो वह डर गई क्योंकि मातरा काफी ज्यादा थी मैंने उनसे पूछा कि मुझे क्या करना होगा तब ही मैंने मेरा एलाज खुद किया मैंने इसके बारे में रिसर्च किया और फिर आयउर्वेट से खुद ही इलाज किया पिछे महीने बाद मैंने अपना टेस्ट करवाया तो कुछ नहीं निकला, डॉक्टर इस पर हैरान थे इसके अलावा जब 36 वर्षे नर्गिस थे, प्यार और शादी के बारे में पूछा गया, तोनों ने कहा मैं शादी नहीं करने वाली, आप देख रहे हैं ना कि शादी तूट रही है और सभी लोग शादीयों में एक दूसरे को धोका दे रहे हैं, शादी कुछ नहीं है, यह केवल एक लेबल है, मैं इंडिपेंडेंडेंट हूँ और शिक्षिक महिला हूँ, मैं मेरे पैसे खुद कमाती हूँ, मा का खयाल रखती हूँ, मैं जो करना चाहती हूँ, वह कर सकती हूँ, मुझे किसी की मनजूरी नहीं लेनी पड़ती, यह है एक अच्छी चीज है वेल शादी को लेकर नर्गिस का ये बयान सुनकर उधे चोपड़ा के दिल पर क्या बीतने वाली है, इसका अंदाजा आप लगा सकते हैं